आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, जय श्री महाकाल, जय माँ काली। मैं आप सब लोगों को और एक नए Video में स्वागत करता हूँ। आज के Video में मैं आप सब लोगों को मेरे एक दोस्त तथा मेरे जो गुरु भाई हैं उनका क्रोध भैरव साधना का एक अनुभव बताने जा रहा हूं तथा उसके साथ क्रोध भैरव साधना के ऊपर कुछ अपडेट भी दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Video को और जानते हैं अनुभव तथा अपडेट के ऊपर। तो अपडेट कुछ इसी प्रकार है कि जैसे आप सब लोग जानते ही हैं, आगे काल भैरव जयंती है और काल भैरव जयंती पे बाबा भैरव जी की साधना सर्वोत्तम रही है। इसी अवसर पर हमने क्या किया है कि जो क्रोध भैरव साधना का जो PDF था उसका प्राइस 1500 रुपये था, उसको घटा के कुछ दिनों के लिए यानी कि केवल ही केवल आने वाले भैरव जयंती तक समय के लिए 1500 रुपये से घटा के 1100 कर दिया गया है। जो साधक लेना चाहते हैं वो हमसे वो प्राप्त कर सकते हैं। प्राप्त करने के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मेरा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कीजिए। उधर से जाके मेरे को पर्सनल मैसेज कीजिए, QR code दूंगा, पेमेंट कर दीजिएगा, फिर आपको PDF आदि भेज के सारा डिटेल में आपको साधना समझा दिया जाएगा। बहुत गुप्त क्रियाएं हैं और इससे पहले भी क्रोध भैरव साधना का मैंने अनुभव डाल दिया है, उसको भी आप सब लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करवा दूंगा, जाके आप सब लोग वो भी Video चेकआउट कर सकते हैं। तो यही था अपडेट। अब हम अनुभव के ऊपर बात करते हैं। तो अभी आप सब लोग अनुभव जानिए कि उनको क्या क्या अनुभव हुए थे।
प्रणाम आचार्य जी, जय माँ पराशक्ति। मेरा नाम त्रिलोकीनाथ विष्णु है। मैं पूजनीय गुरुदेव श्री सूरज प्रताप जी का शिष्य हूँ। मैंने कुछ समय पूर्व आपसे श्री क्रोध भैरव भगवान की साधना ली थी। शुभ दक्षिणा 1500 की थी। आज मैं आपके उस साधना की शक्ति से दर्शकों को परिचित करवाऊंगा। जैसे कि मुझे भैरव तत्व में विशेष रुचि है। मैं हमेशा श्री भैरव साधना करना चाहता था, पर उचित मार्गदर्शन ना होने के कारण नहीं कर पा रहा था। परंतु जब मैंने आपके चैनल पर ये साधना देखी तो मुझे इसमें बहुत अधिक रुचि हुई, क्योंकि आपने दावा किया था कि मंत्र 8000 जाप में ही जागृत हो जाता है। मैं इसे करने के लिए उतावला था। PDF लेने के बाद आपने बड़े अच्छे से वीडियो कॉल पे मातृका आदि सभी न्यास समझाए और साधना सफलतापूर्वक संपन्न करने का आशीर्वाद दिया। रविवार को पूर्णिमा पड़ी और मैंने सभी साधना सामग्री लेके आया है।
और रात्रि को जल्दी सो गया क्योंकि मुझे ब्रह्म मुहूर्त को साधना करनी थी। प्रातः 2 बजे मुझे एक स्वप्न आया जिसमें एक विचित्र स्त्री जो बहुत भद्दी दिख रही थी और जिसका स्तन एक बहुत बड़ा था, वो मेरे सामने से आई और मेरे लिंग पर हाथ रख दिया। मेरे उसी क्षण स्वप्न दोष हो गया और 10-15 मिनट तक मेरा लिंग में बहुत दर्द रहा। मैं शोक में डूब गया कि अब तो मैं क्रोध भैरव साधना नहीं कर सकता। मेरा ब्रह्मचर्य खंडित हो गया। मैं बाथरूम जाके थोड़ा स्वच्छ हुआ, फिर वापस सोने आ गया और दुखी मन से सो गया। तभी थोड़े देर बाद मैंने देखा मेरी बगल में कोई भुजंग नील और काला वर्ण का कोई लंबा चौड़ा व्यक्ति खड़ा हो गया। बिस्तर से लग के उसके शरीर पे स्वर्ण आदि के अलंकार थे और बाल बहुत रेशमी थे, सुंदर मुख जिस पे अत्यंत गंभीरता थी। उन्होंने मुझे उठाते हुए कहा कि मैंने तुम्हें साधना के लिए चुना, तुम्हें साधना दिलवाई और तुम स्वप्न दोष जैसी छोटे बातों पे साधना छोड़ रहे हो। उठो और साधना करो, मैं साथ हूँ। इतना कह के वो गायब हो गए। मेरी नींद तुरंत खुल गई और उस समय बिल्कुल उतना ही बजा था जितने बजे मैंने साधना के लिए उठने का सोचा था। फिर मैंने नहा धो के साधना करने बैठ गया और मेरे अगल बगल भयंकर रोने की आवाज़ आने लगी। पर जैसे ही मैंने आपके द्वारा दिया गया दिग्बंधन किया, सब शांत हो गया। 10 माला के बाद मुझे क्रोध भैरव बाबा के फोटो में वही व्यक्ति दिखे जिन्होंने मुझे साधना के लिए जगाया था। मैं अचंभित था। साधना के लिए जो त्रिकोण में दीपक जलाया था उसमें मैंने 20 से 30 ml सरसों का तेल दीपक में डाला था और दीपक टोटल 12 घंटे से ऊपर जला जब तक मेरी साधना चली और मेरा साधना अच्छे से पूर्ण हुआ। मैंने इसका प्रयोग भी किया था। कल मेरे को किसी ने कुछ खिला पिला दिया था और मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा था। तब मैंने जब इस मंत्र को पढ़ते हुए आपके बताए अनुसार प्राणायाम आदि यौगिक क्रिया किया, मेरा दर्द तत्क्षण गायब हो गया। मैं सोनू जी का आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे ये साधना दिया और मैं बहुत ही धन्य महसूस करता हूँ कि बाबा क्रोध भैरव ने मुझे अपनी साधना के लिए चुना। मैंने मंत्र का अपनी गांव में भी शक्ति देखी थी कुछ प्रेतों के आगे, पर उसे मैं फिर कभी बताऊंगा। अंत में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि बाबा की साधना जो भी सच्चे मन से करेगा उसे बाबा जरूर आशीर्वाद देते हैं। सोनू जी से प्रार्थना है कि अगर और भी ऐसे अलग अलग भैरवों की साधना हो तो अवश्य बताइए। जय माँ पराशक्ति।
तो अनुभव जैसे आप सब लोगों ने सुना अभी कि अनुभव कुछ इसी प्रकार से थे।
तो अब अनुभव के ऊपर हम बात करते हैं, इनको जो जो अनुभव है। पहला वो अनुभव जहाँ पे इनका स्वप्न आया और स्वप्न में इन्होंने जो भी नकारात्मक ऊर्जा या फिर नकारात्मक स्त्री को देखा वो क्या था। तो वो जो था वो उनके घर के आसपास रहने वाली एक नकारात्मक शक्ति थी, वो उनकी साधना को भंग करने के लिए आई थी। तो ऐसा क्यों होता है मैं आपको बताता हूँ। कई बार हम कुछ इस प्रकार की दिव्य और भयंकर तांत्रिक साधनाएं करने लग जाते हैं जिसके प्रभाव से हमारे आस पास के जो माहौल है उसमें जो स्थित शक्तियाँ हैं, फिर उधर जो शक्तियाँ रहती हैं उनको कई प्रकार के इशू होने लगते हैं और उस इशू से बचने के लिए वो लोग हमारी साधनाओं को खंडित करना चाहते हैं। इससे वजह से उनका फ़ायदा होता है। पहला फ़ायदा ये होता है कि वो हमारी ऊर्जा चुरा ले जाते हैं और हमारा साधना खंडित कर देते हैं, जिसकी वजह से उनको किसी प्रकार की दुविधा नहीं होती। इसीलिए वो शक्ति भी आई थी उनकी साधना खंडित करने के लिए, लेकिन बाबा की कृपा रही इनके ऊपर, जिसके वजह से बाबा ने इनको स्वयं दर्शन दिया। अब बात करते हैं कि बाबा ने दर्शन क्यों दिया और पहले वो स्वप्न में दर्शन दिया और दूसरा फोटो में दर्शन दिया। ऐसा इसलिए हुआ, मैं आपको बता देता हूँ कि कई जन्मों से हम किसी एक शक्ति की अगर जब हम साधना आराधना करते आ रहे होते हैं तब वो शक्ति चाहती है कि इस जन्म में भी वो साधक मेरी साधना उपासना करे। इसीलिए वो किसी भी प्रकार से एक सही समय का वेट करते हैं और सही समय आने पर आप सभी लोगों को वो अपना अपना साधना उपलब्ध करवा देते हैं, जिसकी वजह से वो साधना करते हैं। उसी तरह से ये जो मेरे गुरु भाई हैं और जो ये मेरे मित्र हैं, इनका ये रहा कि इन्होंने भी अपने पूर्व जन्म में क्रोध भैरव बाबा को जागृत किया था। क्रोध भैरव बाबा की शक्तियों को इन्होंने अपने जीवन में जागृत किया था, जिसके वजह से इस जन्म में भी जब इनको क्रोध भैरव साधना का अब करने का समय आ गया तो अब इन्होंने मुझसे वो साधना प्राप्त किया और साधना को जागृत किया, जिसके वजह से एक शक्ति इनका साधना खंडित करवाने के उद्देश्य से आने के बावजूद भी स्वयं क्रोध भैरव बाबा आके इनको मार्गदर्शन दिए और इनको साधना करवा के सक्सेस की ओर ले गए। तो इससे आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्रोध भैरव साधना कितना प्रचंड होता है। ये साधना बिल्कुल ही सात्विक होता है। बहुत लोग मेरे से क्वेश्चन करते हैं सात्विक है, राजसिक, तामसिक है, तो बिल्कुल सात्विक है ये साधना। आसानी से घर में कर सकते हैं और हर कोई बंदा ये साधना को आसानी से संपन्न कर सकता है। इतना सरल है ये साधना और बस 8000 मंत्रों का ही जाप होता है इस साधना में। और साधक इस 8000 मंत्रों का जाप करने के बाद मंत्र जागृति प्राप्त करके अपने जीवन में इस साधना का फायदा उठा सकता है। इतना सरल साधना है। जैसे मैंने Video के फर्स्ट में बताया, अभी भी बता रहा हूँ कि आने वाले काल भैरवी जयंती के लिए हमने इस साधना का प्राइस थोड़ा कम करके 1500 से 1100 कर दिया है और 1100 रुपये में अब ये साधना हम कुछ दिनों के लिए दे रहे हैं, केवल ही केवल आने वाले भैरव जयंती के अवसर तक। इसके बाद इस साधना का प्राइस फिर से 1500 रुपये हो जाएगा। जिन लोगों को प्राप्त करना है वो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में उनको हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कीजिए। उधर से मुझको पर्सनल मैसेज कीजिए, मैं आपको QR code भेज दूंगा।
आप उधर फिर पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट दीजिए और फिर हम आपको साधना का PDF भेज देंगे। इसके बाद आपको डिटेल्स में सारे साधनाएं समझा दी जाएंगी, ताकि आप आने वाले भैरव अष्टमी के ऊपर या फिर भैरव जयंती के ऊपर आप ये साधना करके अपने जीवन में उस साधना को जागृत कर सकें। बिल्कुल सात्विक साधना है, डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। हर एक साधारण इंसान ये साधना को संपन्न करके अपने जीवन में फ़ायदा उठा सकता है। चाहे आपके गुरु हों ना हो, इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फिर भी आप ये साधना करके अपने जीवन में फ़ायदा उठा सकते हैं। तो यही था कुछ आज का Video. सभी को अच्छा लगता है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जो लोग नए सब्सक्राइब करके घंटी वाला बेल आइकन ऑल पे सेट कर दें, ताकि मैं जो भी Video अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक पहले पहुँच जाए। और एक बात, डिस्क्रिप्शन में आप सभी लोगों को मेरे दो चैनल का लिंक मिल जाएगा, शक्ति रहस्य रुद्रकाली तंत्र। तो दोनों चैनल में तंत्र साधना से रिलेटेड कंटेंट डालता रहता हूँ, तो जाके जाके जरूर उस चैनल को चेकआउट कीजिए और उस दो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो यही था कुछ आज का Video. सभी को मेरा नमस्कार, जय श्री महाकाल, जय माँ काली। मिलता हूँ आप सभी लोगों को और एक किसी नए Video में।